नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं शैली और आप देख रहे हैं NJP India. haryana में चल रही nambardar एसोसिएशन की पदयात्रा को लेकर haryana के nambardar एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष जिले सिंह से खास बातचीत की, जिसमें उन्होंने विस्तार से बताया कि वे सरकार के किन फैसलों का विरोध कर रहे हैं। तो देखिए हमारी ये खास बातचीत।
आज हमारे साथ मौजूद है nambardar एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष जिले सिंह जी। तो जिले सिंह जी, मेरा आपसे सीधा सवाल है कि पदयात्रा को लेकर आपका उद्देश्य क्या है?
ऐसे है जी, जो हमारी पद यात्रा है ना, और ये हम जो nambardar हैं, हम तो राजनीतिक आदमी नहीं हैं और ये हम गैर राजनीतिक हैं। सरकार ने तेईस ग्यारह इक्कीस को एक लेटर जारी किया और उस लेटर के अंदर ये लिखा हुआ है, नई नंबरदारों की नियुक्तियां बंद कर दी और साठ साल के बाद में सरबरा nambardar बनाता था, वो सरबराही बंद कर ख़त्म कर दी और साठ और पचहत्तर के बीच में मेडिकल होगा और पचहत्तर से ऊपर के नंबरदारों को हटाना शुरू कर दिया। जब सरकार ने ऐसी बात की करी या समस्या पैदा कर दी, क्यों हमारी तो कोई डिमांड नहीं थी। nambardar का तो काम है समाज और प्रशासन के बीच का कड़ी का काम करता है। अगर समाज में कोई ऐसी घटना घटती है, शांति प्रिय उसको ठीक करने का काम करता है। अगर उसके बस की बात नहीं, वो प्रशासन को सूचना देता है। अगर प्रशासन में कैसी ऐसी कोई बात आए जे, वो समाज तक पहुंचाता है। लेकिन ये तो हमारी सरकार ने जानबूझकर एक समस्या पैदा कर दी। जो लोग दूसरों की बुराइयों को दूर करते हैं, और आज नंबरदारों के अंदर खुद ही ये संकट आ गया और इन्होंने इन रोड के ऊपर चलना की मजबूरी हुई। ये मजबूरी क्यों हुई? जब ये लेटर आया और ये थोड़े से दिन के बाद महेंद्रगढ़ ज़िले में लागू कर दिया और महेंद्रगढ़ के नंबरदारों की डॉक्टरी साठ साल से ऊपर की और पचहत्तर साल से ऊपर के हटा दिए। और महेंद्रगढ़ के बाद में ये लेटर यमुनानगर से लागू कर दिया। लेटर सारा आ रहा है, लेकिन सरकार धीरे धीरे लागू करने लग रही है। और वो वहाँ मेडिकल कैसा हुआ, अम्बाड़ा, ये अम्बाड़ा में मेडिकल का जो तरीका सरकार का था, नंबरदारों को बिल्कुल नंगे कर करके उनका मेडिकल होना शुरू हुआ। और nambardar एक ऐसा मान और सम्मान का पद है, वो इस तरीके की प्रक्रिया को सहन नहीं कर सकता। जब नंबरदारों में ये मेडिकल स्त्रियाँ का हुआ, नंबरदारों ने मेरे पास ये टेलीफोन करने शुरू किए, प्रधान जी आप घर बैठे हो, हमारे नंगे कर कर के मेडिकल होने लग रहे अम्बाड़ा के अंदर। हमने वहाँ मीटिंग बुलाई kaithal के अंदर, नौ मार्च को, तो उसमें सभी nambardar इकट्ठे हो गए। उन्होंने फैसला लिया, भाई हमने तो शांति प्रिय, क्यों कई नंबरदारों की राय ये भी आई सड़क जाम करेंगे, कईयों ने कहा मुख्यमंत्री अगर वो करेंगे, क्यों वो इस तरीके का दुख नंबरदारों का जो है था खून उबल रहा था। लेकिन लास्ट में हमने हमारे पद को देखते हुए, क्यों नंबरदारों का पद तो शांति प्रिय है, और शांति प्रिय पद को देखते हुए हमने फैसला लिया भाई पद यात्रा शुरू करेंगे। पहले तो हम सारे नंबरदारों को इसे जोड़ेंगे, सुते हुए नंबरदारों को जगाएंगे, और वो यात्रा एक अप्रैल से कालका से ये शुरू की बाईस की में, और कालका से शुरू करके कालका की सारी तहसीलों में होती हुई ये अम्बाड़ा तहसील में आई। अम्बाड़ा डिस्ट्रिक्ट में जब यात्रा आई, लेकिन मेडिकल उसी प्रकार के हो रहे थे। लेकिन मेडिकल जब हम नंबरदारों ने एक फैसला लिया, हम डीसी के दफ्तर के सामने और प्रदर्शन करेंगे, और प्रदर्शन भी ऐसा करेंगे आधे कपड़े निकाल के। वहाँ हमें प्रदर्शन किया और प्रशासन ने हमारी बात को सुना। उन्होंने ये बात की, ऐसे नंबरदारों ये नंगे कपड़े क्यों निकाल के आप प्रदर्शन कर रहे हो। लेकिन हमने प्रशासन से रिक्वेस्ट करी, ये हमारी मजबूरी है, आज तो मैं आधे कपड़े काट के प्रदर्शन किया है। अगर हमारी बात को नहीं माना जाएगा, हमारे नंबरदारों को नंगे करके मेडिकल नहीं किया जाएगा, कल haryana का सारा nambardar नंगा होकर बैठेगा। लेकिन प्रशासन ने हमारी बात को माना, मेडिकल तो हो रहे हैं लेकिन ठीक हो रहे हैं। तो इसलिए ये जो पद यात्रा है फिर अगले अम्बाड़ा में गई, अम्बाड़ा डिस्ट्रिक्ट में पूरे में सारी तहसीलों में जाती हुई जब ये यमुनानगर में गई, क्योंकि सरकार यह चाहती है कोई स्त्रियों की यात्रा ना हो, तारा प्रशासन ने कोशिश करके एक लेटर जारी कर दिया, वह नंबरदारों को मोबाइल देंगे। जब नंबरदारों ने मोबाइल मिलने की बात आई, क्यों nambardar तो शांति प्रिय रहने वाला है, उन्होंने एक फैसला ले लिया, चलो भाई सरकार हमें मोबाइल देने लग रही है और शायद ये उस टाइम आगे ये मेडिकल भी नहीं करें, तो वो यात्रा में हम पहले चरण की यात्रा है वो यमुनानगर से हमने बंद कर दी। सरकार ने ये मोबाइल दे दिए, लेकिन मोबाइल देने के बाद में सरकार कहाँ चुप रहने वाली थी। इन्होंने फिर सरसा से, हिसार से, चार हिसार की चार तहसील, जींद की एक तहसील kaithal और करनाल की एक तहसील, कुरुक्षेत्र की एक तहसील में ये मेडिकल फिर शुरू कर दिए। जब ये मेडिकल शुरू हुए, पूरे haryana के नंबरदारों में इस बात की बात हुई, भाई सरकार नहीं मान रही, अपन ने तो फिर इस पर कुछ न कुछ करना चाहिए। पाँच दिसंबर को जींद में ये मीटिंग बुलाई गई और उस मीटिंग में एक फैसला फिर लिया, भाई यही यात्रा दूसरे चरण की यात्रा हम नांगल चौधरी से शुरू करेंगे, जो नांगल चौधरी महेंद्रगढ़ जिले का लास्ट तहसील जो सरसा उसके कहना से राजस्थान के लगती हुई है। या एक जनवरी से पूरे महेंद्रगढ़ की सातों तहसीलों में, भिवानी की सारी तहसीलों में और इसकी कहना दादरी की सारी तहसीलों में होती हुई ये रेवाड़ी की बावल तहसील में पहुंची। और आज ये पांचवा दिन है जो बावल से चल के रेवाड़ी के अंदर दो तीन दो दिन लगे और अब आज रेवाड़ी से चल के डहीना जो रेवाड़ी की तहसील है वहाँ से पहुंचकर आगे आज जो हमारी कोसली तहसील में पहुंच गई है और कल कोसली में पूरा दिन लगाएगी और आगे चल के झज्जर जिले की और मातनहेल तहसील में पहुंचेगी या इस कर करके के सारा पूरा haryana में जाएगी। अगर सरकार हमारी बात को पहले मान लेगी, क्यों nambardar तो सरकार का होता है, हम सरकार का धन्यवाद करेंगे। अगर सरकार हमारी बात को नहीं मानेगी, पूरा haryana की 140 तहसीलों में जाके और एक सम्मेलन का, और सम्मेलन भी इस प्रकार का करेंगे जो बहुत बड़ा सम्मेलन होगा और उस सम्मेलन के अंदर ये सारी बात सोची जाएंगी हम भविष्य में क्या करना चाहिए।
तो अब तक आप मतलब पदयात्रा निकाल रहे हैं, तो अब तक सरकार ने आपको बातचीत के लिए बुलाया?
हाँ जी ना, हमारे को सरकार ने किसी प्रकार की बातचीत कर लिए नहीं बुलाए है। हाँ, लेकिन इतनी बात तो जरूर हो रही है, जिन तहसीलों में मेडिकल शुरू होया था उन्हें में से आगे नहीं बढ़ी है। या तो उस यात्रा का फर्क से या सरकार के कोई समझ में आ रही है, इसका हमें पता नहीं, क्यों सरकार की तरफ से हमारे को कुछ कोई संदेशा नहीं मिला। और हमारी तो यह शांति प्रिय यात्रा है, क्यों ये अगर कि मैं खराबी तो कर दे सरकार याद करे। और हम तो सड़क के ऊपर सरकार हम तो इतना तक नहीं पूछ रही, nambardar बेचारे बुजुर्ग बुजुर्ग nambardar है, क्यों आठ साल तक तो कोई nambardar बढ़ाया ही नहीं है। मोस्टली नंबरदारों की साठ साल से ऊपर उम्र है।
तो आपको नहीं लगता रिटायरमेंट की उम्र होनी चाहिए?
ऐसे है जी, बिल्कुल आपकी बात जायज़ है, लेकिन जो nambardar के एक्ट में है वो पूरी ज़िंदगी के लिए बना हुआ है और साठ साल के बाद nambardar दूसरा सर्वरा nambardar बना देता है। वो तो एक की जहाँ दो आदमी दे दिया हमें सरकार के, तो क्यों nambardar ने खुद ने बेरा है कि वो सामाजिक आदमी है, प्रशासनिक आदमी भी है। सरकार और प्रशासन के कोई कमी नहीं आवे। पहले साठ साल तक तो एक आदमी काम करे है और वो बिना पीसे बिना साठ साल के बाद में दो आदमी हो जाते हैं। और असली nambardar, क्यों nambardar का तो एक काम है पिछाड़ना, साठ सत्तर और पचहत्तर साल उसके बाद में असली बना, उसने सब कुछ बेरा होता है, कौन आदमी कैसा है, कौन करेगा, किसकी शक्ल किस तरीका, उसने पूरा नॉलेज होता है। मैं तो ये मानूँ कि मेरी साल उम्र भी बहत्तर साल की हो गई है, असली nambardar तो मैं इब्बे बनया हूँ। नौजवानी के अंदर nambardar नहीं होता ऐसा कि उसने सारा का सारा जो ज्ञान होता है नहीं। अब मैंने न्यू बेरा है, बालक से लेकर बूढ़े तक की की बात आती है, क्यों nambardar तो वही माना जाएगा जिसने पूरा नॉलेज होगा। चलो छोटा बच्चा ने बना दो, उसने थोड़े तक का ज्ञान है। अरे मैं कहने को मैं बहत्तर साल का आगे तो चलो भगवान जी इतने सांस देगा, लेकिन मैंने तो जामण से लेकर अब तक का पूरा इसका कहना से पूरा नॉलेज हो रहा है। तो इसलिए हम nambardar ये मानते हैं कि nambardar क्यों सरकार ने भी जो फैसले लिए ना, nambardar पूरी ज़िंदगी जिएगा, nambardar रहेगा, वो इसलिए लिया गया है।
तो लग रहा है पद यात्रा करके कि सरकार आपकी मांगों को पूरा करेगी?
देखो जी, मैं एक बात बताऊं, प्रजातंत्र के अंदर कोई या सोचन या नहीं होगी, अगर nambardar इकट्ठे होंगे, nambardar में इतनी बड़ी ताकत है, लेकिन मैंने कहना नहीं चाहिए, जब हमारी पूरी यात्रा हो जाएगी उस पर मैं कहना चाहिए कि मैं जिम्मेवार आदमी हूँ। नंबरदारों से जो टकराया है, लेकिन वो बोर्ड के चंडीगढ़ में नहीं गया। क्यों मैं क्यों मैंने सबका बेरा है, यो आदमी आड़े टकराया, लेकिन उन्होंने बोर्ड के चंडीगढ़ का मुँह नहीं देखा है जी। क्योंकि लोग झूठी नहीं कहते, नंबरदारों में पांच पीरों की करामात होती है और नंबरदारों से टकराने वाला, लेकिन हम तो क्यों सरकार के यहाँ ऐसी बात नहीं कहनी चाहिए, वह बात बड़ी गलत होती है। अगर जिम्मेवार आदमी कोई गलत बात कहता है तो उसका बहुत बुरा संदेश जाता है। और हम तो इस सरकार से रिक्वेस्ट करते हैं, हमारा you letter हमें तारा से इस सरकार से कुछ भी नहीं मांगते। और अंत में मैं ये भी कहता हूँ, ये जो मानदेय भत्ता तीन हज़ार रुपये देता है, ये बिल्कुल बंद कर दो, हमारा मान और सम्मान ख़त्म ना करो। अगर यह सरकार हमारा मान और सम्मान ख़त्म करेगी और जब पूरा सम्मेलन बुलाकर उसमें इसे फैसले लिए जाएंगे, हम तो nambardar रहेंगे, ये रोड को ऊपर को घूमेंगे, न्यू नहीं पूछे कौन जान लग रहा है। मेरी तो जी यह है, और मेरी नहीं है, अट्ठाईस हजार nambardar हैं, उनकी तरफ से मैं बोल रहा हूँ।
ठीक है सर, बहुत बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, धन्यवाद।
चलो जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।